दोस्तों नमस्कार, ये जो plant आप देख रहे हैं गुड़हल plant है। इस plant को गर्म सीजन में कौन सा फर्टिलाइज़र दिया जाए जो आपका पूरा साल अच्छा से फूल देगा, यहाँ पर वो हम फर्टिलाइज़र आपको दिखाएंगे। और इसका प्रूनिंग मतलब कितना हिसाब से किया जाएगा, कौन से plant को आप हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं, कौन से plant को आप सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हैं, वो हम आपको यहाँ पर दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये वाला जो gudhal plant है, ये वाला सिंगल gudhal plant है। इसका जो फूल होगा थोड़ा छोटा फूल होगा। और जो हाइब्रिड वाला जो होता है उसका आप इतने तरीके से मतलब हार्ड प्रूनिंग नहीं कर सकते हैं, जैसे हम इसको किए हैं, ये वाला सिंगल वाला है। दोस्तों ये वाला फर्टिलाइज़र आप देख सकते हैं, यहाँ पर हम फर्टिलाइज़र रखे हैं। ये वाला है पोटास। पोटास लेंगे लगभग आधा चम्मच लेना है आपको एक plant के लिए। और इसके बाद लेना है फॉस्फेट, जिसको रॉक फॉस्फेट बोलते हैं, उसको लेना है आधा चम्मच। और इसके बाद लेना है वर्मी कंपोस्ट। दोस्तों वर्मी कंपोस्ट यदि आपके पास ना हो तो आपके पास यदि सड़ा हुआ गोबर हो एक डेढ़ साल का पुराना, तो उसको भी आप दे सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट में होता क्या, मतलब इसके अंदर कोई कीड़ा मकोड़ा ये सब कुछ नहीं होता है, इस वजह से ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। और इसके अलावा जो है ये वाला जो देख रहे हैं, जो मवेशी के जो सींग से जो बनाया जाता है मशीन द्वारा, जिसको हम लोग हॉर्न डस्ट बोलते हैं दोस्तों, उसको सींग से बनाया जाता है मशीन द्वारा, जैसे पेंसिल छीलते हैं उस तरीके से छील छील करके यह मशीन द्वारा बनाया जाता है। बहुत ही अच्छा काम करता है। आपका plant में यदि पत्ता नहीं आ रहा है या plant ग्रोथ नहीं कर रहा है, मतलब इसके अंदर नाइट्रोजन का स्रोत जो है बहुत ही अच्छा होता है। और ये वाला नीम नीम का खली है। नीम का खली यानी नीम के नीम खली देने से होता क्या है, आपके मिट्टी के अंदर में ऐसा कुछ यदि खराबी है या ऐसा कुछ मैंने फंगस है अंदर में, तो फंग फंगीसाइड का ही मान लीजिए मिट्टी के अंदर जा कर के फंगस को ये मार देगा और आपका मिट्टी जो है पूरा सही हो जाएगा और plant आपका सही ढंग से चलेगा। तो दोस्तों ये वाला हम जो बनाए, ये वाला मेरे plant के देने के लिए, जिसमें कि ग्रोथ बहुत ही कम हो रहा है। और इसका जो मिट्टी है, मिट्टी को भी हम आपको दिखाएंगे। यहाँ पर जो मिट्टी आपका एसिडिक नहीं है तो एसिडिक किस तरीके से बनाया जाएगा। बहुत अच्छा plant है जो आप फर्टिलाइज़र इतना दे रहे हैं, जो हम फर्टिलाइज़र दे है दिए हुए हैं, इतना फर्टिलाइज़र दिया जा रहा है, फिर भी plant जो है आपका बढ़ नहीं रहा है। तो उस plant को आपको बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर एक चीज़ दिखाएंगे कि ये वाला जो आप देख सकते हैं नेस कॉफ़ी है, दो रुपया का मिलता है मार्केट में दोस्तों। तो इसका काम है आपका मिट्टी को एसिडिक बनाना। होता क्या है, गुलाब का plant हो या gudhal का plant हो, तो इसके अंदर यदि मिट्टी यदि एसिडिक नहीं है तो क्या आप जो फर्टिलाइज़र देंगे वो लेने नहीं सकेगा। तो इसको मतलब फर्टिलाइज़र लेने के लिए, तैयार करने के लिए ये वाला हमको देने पड़ता है।
आपका कॉफ़ी हो, इस तरीके से मतलब इसमें माप है, इस वजह से आपको हम दिखा रहे हैं कि इसमें दो ग्राम ही रहता है। तो आपको एक plant यदि बारह इंची के पॉट में लगा है, दस इंची के पॉट में लगा है तो इतना देने से हमारा काम हो जाएगा। इसको देना है सिर्फ महीना में एक बार। महीना में एक बार देंगे तो आपका plant जो है इसमें बहुत ही अच्छा काम करेगा। दोस्तों, हमने और दूसरे plant में हम दिए थे, मेरा वो plant अच्छा से चल नहीं रहा था, plant में रंग नहीं आ रहा था, पीला पीला रंग था। तो अभी इसको देने के बाद से मेरा वो वाला plant जो है सही तरीके से उसके अंदर बड भी आना अच्छा से चालू हो गया और plant भी मेरा सही हो गया। तो दोस्तों, ये वाला आप देख सकते हैं इसका रंग किस तरीके से हो गया, जो हम लोग कॉफ़ी पीते हैं वही वाला है। तो इसको हम क्या करेंगे, एक लीटर पानी में हम इसको घोले हुए हैं। एक लीटर पानी में घोल करके इसको हम plant के चारों तरफ ऐसे दे देंगे। तो इससे क्या होगा, मेरा plant का जो मिट्टी है पूरा एसिडिक हो जाएगा एक महीना के लिए। और इसके अलावा दोस्तों देते हैं क्या, एलम। एलम माने आपका फिटकिरी। फिटकिरी भी यदि आप आधा चम्मच के लगभग उसको मिट्टी में मिला देते हैं, आधा चम्मच कूट करके, तो उसमें भी काम आपका हो जाएगा। और इसके अलावा ये जो plant आप देख रहे हैं, ये वाला हाइब्रिड है दोस्तों। हाइब्रिड का जो plant है, इसके अंदर हम हार्ड प्रूनिंग नहीं कर सकते हैं। इसको करना होगा तो सॉफ्ट प्रूनिंग करेंगे, छोटा डाल को काट सकते हैं और उसमें फूल भी अच्छा से आएगा दोस्तों। तो इसका नियम है कि साल में यदि आप एक बार यदि चाहते हैं तो बरसात के मौसम में इसका जड़ को हल्का फुल्का छटाई कर सकते हैं, किंतु अभी के समय में नहीं हो सकता है। अभी के समय में इसको प्रूनिंग ही हो सकता है। प्रूनिंग और फर्टिलाइज़र दे करके इसको अभी ठीक करने पड़ता है। तो दोस्तों, इसमें हम फर्टिलाइज़र दे दिए और ये पानी हम दे दिए। पानी देने के बाद में इसको लगभग एक दिन के लिए शेड में रखने होगा और उसके बाद दूसरे दिन से हम इसको पूरा फुल सनलाइट में निकाल देंगे। हमारा plant जो है पूरा सही हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद लगभग पंद्रह दिन बाद इसमें फूल आना चालू हो जाएगा और हमारा plant जो है पूरा सही हो जाएगा।